नमस्कार शिक्षारतियो नैदाने के वं उक्चारत्मक पोशन की व्याख्यान श्रिंखला में आपका स्वागत है इस व्याख्यान में हम जेट्रांत्री रोगों में आहर के दूसरे भाग के बारें बात करेंगे पिछले भाग में हमने कुछ रोगों में आहर नियोजन और आहर प्रबंधन के बारें बात करी थी जैसे ही अपच और पैप्टिकल्स, कब्स इस व्याख्यान के दूसरे भाग में हम एन्य रोगों को की बारें बात करेंगे और उसमें अहरी प्रबंधन की चर्चा करेंगे पहला जो हम रोग लेंगे वह है軸 offense जिसे हम diarrhea कहते हैं डाइरिया की स्थिथी वह होती है जब मल बहुत अधिक मात्रा में और अधिक पतला और बार बार निशकाशित होता है। इसमें मल का प्रदार्थ बड़ी आत वाले भाग में इतनी शीगरता से आगे बढ़ता है कि उसमें जो मजूद दवी प्रदार्थ होते हैं उनको अशोशित होने का मौकर नहीं मिलता। जिससे अपूर्ण जो मल होता है वहीं निशकाशित हो जाता है। इसलिए आपने देखा होगा कि अतिसार या दस्त की इस्तिती में बहुत पतला मलाता है क्योंकि उसका वाटर जो होता है वो अब्सॉर्ब हो ही नहीं पाता। अगर इसमें उचे तेखवाल ना हो तो शरी में तीवरता से जलकी कमी हो जाती है और खासकर या इस्तिती जानलेवा हो सकती है चोटे बच्चों में नवजाज शिश्वों चोटे बालकों में यदि इस पे ध्यान नहीं दिया जाए तो उनकी मृत्यू तक हो सकती है। यह दो प्रकार का होता है तीवर और दीरकालीन पहले हम तीवर अतिसार यानि अक्यूट डायरिया के बारें बात करेंगे अक्यूट डायरिया अचानक आराम होता है और इसमें बहुत तेजी से दस्त होते हैं इसकी आपरिती बहुत जादा अधीक होती है क्योंकि रोगी एक त्रोगी का शरीर बहुत ज्ञादा शित्ल और कमजोर पड़ जाता है इसके लक्षण है बहुत तेजी से पानी की'llा पतला मल बर बर आना और इसास में पेट में बहुत भोजन खाया हो तहो उस्सक्राइब हो सकता है किसी बोजी-पिदार से allergy कोपोशन के दवारा भी हो सकता है food poisoning या food contamination के दवारा हो सकते हैं कुछ दवाईयों के प्रभाव दवारा खाय कई बार किसी विशेशेश प्रकार की दवाई हमने ली उसकी जैसे भी हमें डायरिया हो जाता है और कई बार कुछ रोगों की लक्षण की रूप में डायरिया देखा जाता है जो किसी रोग का लक्षण होता है और कई बार मनोवज्यानिक कारण भी होते हैं जैसे अतिदिक चिंता डर तनाव के कारण भी डायरिया हो सकता है अब बात कर में जल और इलेक्ट्रोलाइट्स की यदि तुरंत पूर्थी न करी जाए तो रोगी की हलत बहुत गंभीर हो जाती है और वित्यों की संभावनाएं काफी बढ़ जाती है इसमें हम आरी उप्चार ओरल रिहाइडरेशन थेरपी के माद्धी हम से दे सकते हैं क्योंकि इसमें आरी उप्चार का मुख्योदेश मूलता जल और लवणों की पूर्थी करना होता है तो जो ओरल रिहाइडरेशन थेरपी है यह बहुत सरल सस्ती और प्रवावशाली चिकितसा है इसमें हम मरीज को उबले पानी में नमक और चीनी का गोल बना कर देते हैं ताकि जल और खन आपने 2.5 ग्रैम, पोटेशियम क्लोराइड 1.5 ग्रैम और ग्लुकोस 20 ग्राम इन चारो लवड़ों को पीने के पानी के साफ एक लिटर पानी में घोल कर हम O.R.S बना सकते हैं और इस घोल को प्रत्यक दस्त के बाद रोगी को एक ग्लास देना चाहिए या अगर छोटा ब इसमें हम प्रचुर मात्रा में सबसे पहले तो O.R.S ही रोगी को देंगे उसके बाद नार्यल का पानी जौ का पानी या दालवा नाज का पानी दे सकते हैं चाज मठा या बहुत हल्की चाहिए दे सकते हैं अगला जो है वहा है क्रोनिक डैरिया यानिकी दीर काली नतिसार दीर काली नतिसार की में आपरिती बहुत अधिक तो नहीं होती पर अरंतु या अतिसार लंबे समय तक रहता है इसमें रोगी दिन भर में चार से छे बार मलू सज कर सकता है और या अवदी कुछ हफतों तक की हो सकती है खादी बदार्द का आतों से जल्दी जल्दी निश निशकाशन होने पर अफशोशित नहीं हो पाता और इस स्तिती में लंबे समय तक रहने के कारण रोगी के शरीट में जल की सासाथ पोशक तत्तों की भी कमी हो जाती है दीर काली अतिसार के लक्षार तीवर अतिसार की तरह ही होते हैं जैसे पेट दर्द होती है और कमजोर होती है परन्तु इसमें मल उत्सर्जन की आवरत्ती अधिक नहीं होती प्राहयार रोगी दिन भर में चार से छे बार अनपचा पतला मल निशकाशित करता है कारण इसके हो सकते हैं यदि लंबे समय तर्ग अ atéधी मसालेयद घ्धुजन का सेवन करा हो बट्रीयल कोई संक्रमन होगा कई बार अवशूर्शन समंदी विकारों के करन डारिया हो सकता है लंबे समय में चूगी इसकी अवदी बहुत लंबी होती है तो रोगी काफी समय तक परियाथ पोश्चित वन्चित रह जाता है तो इस इस्ति में रोगी कोपोश्चित हो सकता है और इसकी वजए से कोई भी कोश now-ое हो सकता है और यदि अतीसार किसी अन्य रोग जैसे कैंसर आदी का लक्षन है, तो समय से उपचार ही एक पांत्रव नीवारन है, बात करेंगे इसके आहरी उपचार की, इसके आहरी उपचार में जल और लवड़ों की पूर्दि करना तो हैं ही, परथ साथ साथ अन्नि पोश्चतत्वों की पूर्दि करना भी इसका उदेश जै इसमें उड़ जागी आवशक्तों को 10-20 प्रतिशक तक बढ़ाया जा सकता है जिसे की शारीरिक दुर्वलता और घटते वजन पर रोग लगाई जा सके प्रोटीन की भी कमी हो जाती है शरीर में इसलिए मांस्पेशों के उचित निर्माड और कोशिकाओं की शतिपूरती के के लिए प्रोटीन को 50 प्रतिशक तक बढ़ाया जा सकता है आतों की बड़ीवी क्रियाश जीलता के कारण वसा का पाचन नहीं होता इसलिए इसमें वसा तो वर्चित करनी चाहिए और परन्तु शारीरिक अवस्ता के अनुसार बड़ीवी उर्जा की आवशक्ता पूरी कर करनी चाहिए विटामिन्स की बात करें तो चूंकि मल में जल के निशकाशन के सास्था जल में गुलंचीन विटामिन भी उस सर्जित हो जाते हैं आता इनको परियाफ तमातरा में देना चाहिए इसके अलावा वसा के अशूशन नहों पाने के करन वसा में गुलंचीन प्रचुर मात्रा में देना चाहिए जिसमें और इसका गोल सकता है साधा पानी नीबू पानी सूप फ़लों का रस इन सभी प्रकार के द्रवयों का सेवन किया जा सकता है प्रचुर मात्रा में दिनने योग भुजि पिदाअट और वर्चुर मात्रा में धुली वी डालें दे सकते हैं रेफाइन सीरियल्स दे सकते हैं बहुत अच्छे से पकीईवी और कोमल सबजी यां फल में जैसे केला पपीता दूद से बनी चीजें जैसे दही पनीर अंडा मचली चिकन जो शरीर की पाचन शम्ता के अनुसारम दे सकते हैं और वर्जित भोजबदार्त है साबूत अनाजमा दाले नहीं देनी चाहिए कच्छी सबजियां वफल नहीं देनी चाहिए को कि इसमें रेखकत कर सकता है अब बात करेंगे हम उदर के कैंशर यानी कार्सिनूमा और स्टमक की कैंसर शरीर की कोषिकाऊं की विमारी है या एक विकार है जिसमें शरीर के किसी भी हिस्से में कोशिकाएं असमानी रूप से बढ़ने लगती है जब पेट की उपकला परत जो इसकी एपिधीलियल लेयर होती है उसकी कोशिकाई बढ़ने लगती है और असमानी रूप से विवाजित होने लगती है तो इस इस्तिती को पेट का कैंसर गैस्ट्रिक कैंसर या उधर का कार्सिनोमा कहा जाता है या उधर का कैंसर दुनिया भार में मृत्यों का प्रमुक कारण है और गैस्ट्रिक कैंसर दुनिया में कैंसर से संब्दित मृत्यों का चौथा सबसे आम कारण है इसके जो किमकारक है जैसे हलिकोबेक्टर पाइलोरी का इंफेक्शन जो दीर की कालीन समय से हो धुम्रपान भारी मात्रा में शराब का सेवन अतिधिक वजन या मुटापा मस सेवन अगर अलसर के लिए पेट की सरजरी हो तो वो अभी कैंसर का कारण बन सकती है और कोईला धातू लकड़ी या रवर उद्यों में काम करने वालों को भी यह कैंसर हो सकता है या एसबस्टेस नाइट्रेट्स नैट्राइट्स और नाइट्रसमीन्स इन जो कैमिकल्वल होते हैं इसके कॉंटैक्ट में अगर लगातार रहा जाएं तो यह भी कैंसर का कारण बन सकता है इसके लक्षण के बात करें तो उधर कैंसर के लक्षण बहुत धीमी गती से प्रकट होते हैं और शुरबाती लक्षण आम तो पर अपच या गेस्ट्राइटिस जैसे सामानी लक्षण ही होते हैं जिनकी व्यक्ति हंदेखी कर देता है तो सामानी संकेत हैं इसके अपच होना मतली या उल्टी आना और भूपना लगना काला मल आना और अनीमिया के करण शरीर पीला पढ़ना ताकत और वजन में कमी आना और बढ़ा हुआ पेट और लिंफ नोट्स पर जो इसकी देर से उन पंद जटिलता हैं हैं वो है गैस्टिक निकास या गैस्ट्रोइसोफीगल ज बाड़ जाना और उसकी वज़ा से पीलिया हो जाना पित्त की निकासी में भी रुकावट उसकते इसके कारण पीलिया हो सकता जिसे प्रतिरोधी पिलिया कहते हैं और ट्यूमर मूल का चैक्सिया यानी शरीर का शहीं जिसमें भूक नहीं लगती और धीरे-धीरे शरीर हस्तर शेप के आवशक्ता होती है पहली है सरजरी दूसरी है विकिरेंट चिकिसा या कीमोथरपी और प्योशन संबंदी सहायता उदर कैंसर के लिए आहर का निर्धारन कैंसर के स्थान कारियात्मा गड़बडी की प्रकृति और बीमारी के चरण और हस्तक शेपों के प्रका करना अहरी स्वरूप किस प्रकार होना चाहिए इसके पेशिंट के लिए उसकी भूजन के आवरत्ती बढ़ाए जानी चाहिए मसालों को अपयोग किया सकता है बट बहुत लिमिटेड मातरा में जिससे की उसको स्वाद आए और वहां खाना खा सके आहर में लाल मान से बज जैसे उच्च उर्जा वाले भूजन दिये जा सकते हैं और रोगी की स्थिक अनुसार खिलाने की तरीकों का चेयन करना चाहिए इससे पहले बारे व्याक्यान में जो हमने एंटेरल और पेरेंटेरल फीडिंग मैथर्ड के बारे में बात करी है तो यह मौकिंग मार्क एकि मरीज हमेशा मूँ से भूजन ले अब बात करते हैं गैस्ट्रिक सरजरी या आमाश्याइक शाली चिक साकी जिसको गैस्ट्रक्टोमी भी कहते हैं गैस्ट्रक्सरजरी की हाविश्यकता तब होती है जब पेट में सामानी पाचन और अफशोशन परयाब दूरूब से नहीं हो पाता मुटापे के मामले में भी कभी कभी जान बूच कर पाचन को सीमित कर दिया जाता है पेट के कुछ या पूर्ण गैस्ट्रक्टोमी कहते हैं और या आमतोर पे गस्ट्राइटिस, पैप्टिकल स्टर कैंट, कैंसर राधी उन्रत मामुर में किया जा सकता है और पैप्टिकल सर के साथ रक्तसराव होने पर यदि उदर की उपकला परत में छिद्र हो, किसी प्रकार की फंक्शन नहीं करता तो इसलिए जश्रान सम्मंदी कारियों को फिर से शुरू होने तक खादिविदार्थों का मौकिक सेवन बिल्कुल बंद कर दिया जाता है रोगी मूग के मार्क से भोजन नहीं लेता गैसिक सजरी के बाद निम्रे चर्णों पर विचार किया जा सकता है पहला है यदि रोगी की इसी दी बहुत जटिल है तो उसे हम पेरेंटरिल फीडिंग यानि अंताशिरा पोशन दे सकते हैं उसके बाद जब रोगी के अलत में धीरे धीरे सुधार होने लगता है परन्तु उसके स्वस्त होने में अधिक समय लग रहा है तो अंताशिरा पो और खादी बदार्थों के प्रती सैश्रुता के अधार पर खादी बदार्थों की निरंतरता और मात्रा को मुलायम से ठोस खाद्यों की ओर बढ़ाया जा सकता है गैस्ट्रक्टोमी के पेशिंट्स के लिए मुह द्वारा अनुमत पहला द्रव आमतोर पर बरफ के रूप मुख्त कम वर्लिक खादी बदार्त दिये जते हैं क shooting delivered को नहीं दे जाते हैं क्योंकि पचा नहीं की बचाता पूर्ण enzyme मद्यांत यानी ऊपर ही छोटी आथ में मवजूद होता है और इस lactose intolerance की स्थिती में lactase enzyme की कमी हो जाती है जिसके कारण lactose जो शुगर होती है वह पच नहीं पाती और व्यक्ति को कई प्रकार की लक्षण उत्पन्न होने लगते हैं lactase enzyme की कमी होती है उसका इसतर व्यक्तिकत होता है और यही डिसाइड करता है कि व्यक्ति में lactose जो intolerance है उसकी गंबीरता कितनी है जब lactase enzyme की कमी होती है तो अंतरगरी lactose बिना पाचन के बढ़ी आत में प्रवेश कर जाता है और यहां पर यहां आतों के microflora द्वारा पचाया जाता है जिससे यह लैक्टिक आसिड में convert हो जाता है जो अतिसार और lactose आहिश्रुता के अनिलक्षणों का कारण बनता है lactose अस आहिश्रुता के सामाने लक्षणो और मतली आतों में फुलाओ पेट में आठन गैस और पेट फूलना गंभीर अतिसार अल पोशन और वजन की कमी जैसे लक्षण दिखाई देते हैं इसके कारण है अनुवांशिक हो सकता है आतों में संक्रमण के कारण lactose की गतिविदी कम हो सकती है सीलियक स्प्रू कुलाइटिस जैसी बीमारियां जिसमें मध्यांतरी विलाई संग्रशना अत्मा ग्रूप से शतिग्रस्त हो जाती है उसके कारण भी lactose intolerance हो सकता है या शारी चिकित्सा द्वारा मध्यांतर के निकाले जाने के कारण भी lactose अहिशन शुटा हो जाती है पोशन प्रबंधन में इसमें निर्धारित आहरी दिया जाता है जिसमें lactose के प्रबंधन को मुक्य रूप से किया जाता है और आहरी उप्चार के योजना lactose गतिविदी के स्थर पर निर्भर करती है जो बहुत कम मध्यम कम और हलके रूप से कम lactose की गतिविदी हो सकती है Lactase गतिविदी के बहुत कम स्तर पर आहार से सभी दूद उत्पादों को हटा दिया जाता है और इस इस्तिती में दूद के विकल्ब जैसे सोया, दूद, मुफली का दूद या उनके उत्पाद दिये जा सकते है Lactase गतिविदी की मामूली कम और मध्यम इस्तर पर सहन शीलता के आधार पर दूद का सेवन अनुमे होता है इसमें दूद का किन्वित रूप यानि fermented फॉर्म दिया जाता है और पकाया फॉर्म दिया जाता है क्योंकि यह बहतर रूप से सहन किया जा सकता है Fermentation की विजह से Lactose का एक प्रमुख भाग Lactic Acid में Convert हो जाता है या छाज, तही, कस्टर्ड, दलिया और पनीर की रूप में या अनाच, कोको, आधी के साथ मिश्रित होने पर बहतर सहन किया जाता है दूद और दूद उत्पादों के प्रदिवंदित होने के कारण चरिण में कैल्चिम की कमी हो सकती है और इस कमी को बुरा करने के लिए आहर में कैल्चिम योगतानिक खादिवदार्थ या बहत अधिक कमी होने पर कैल्चिम के पूरग भी दिये जाने चाहिए बात करते हैं शोबी आंत्रविकार यानि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम की यहाँ मूलता एक रोग नहीं बलकि संकेतो और लक्षणों का एक समूव है जो एक व्यक्ति आत्की परिवर्थित गदि शीलता और पाचन नली की सम्वेदन शीलता के कारण अनुभव करता है बिदूश्विया भी शामिल नहीं होती गंभी संकेत और लक्षण कभी कभार ही दिखाय देते हैं कभी कभार अतिसार कफ्वज और पेट-डरद समाने लक्षण और शौच जहने के बाद जिन से आम तोर पर राहत मिल जाती है इसके समाने संकेत हैं पेट में दर्द होना एंठन सूजन अतिदि गैस होना अतिसार होना या कबज होना और हमेशा अपूर्ण निश्काशन के नुबूती होना या मलाशे में दर्द होना या मल में म्यूकस का निकलना श्लिश की कमी से अनीमिय होना अस पश्टी करित वमन निगलने में कठिनाई लगतार दर्द रहना जिसमें गयास होना मलतियाग करने में रहत मलतियाग करने के बाद भी रहत ना मिलना इसके जो किमकारक है जट आंतरप्रत के संक्रमन के दौरा या हो सकता है दीरकालीन बुखार बहुत ज़्यादा प्रयोग अंटिबियोटिक्स कैफीन नीद और आराम का कोई नियमित्ता ना होना या तरल बदारतों के सेवन में नियमित्ता का अभाव अलरजी का पारिवारी के दिहास और कुछ विशेश खादी बदारतों के प्रति अतिसम्मेदन शीलता इसके जो क देन कटके रोगी का मारगदाशन करना और अहर प्रताओं की भूमी का पर ध्यान केंद्रित करना पूशन संबंदी देखबाल के लेक्षण को प्राप्त करने के लिए अच्छे पूशन की सुनिश्चित करने के लिए और लक्षणों से चुटकारा पाने के लिए इल्टे रहार का प्रयोग करें चोकड और मोटे अनाज का तिती को प्योग नहीं करना चाहिए आरी रेशे की सीमा ध्यानिक सीमा 25 ग्राम तक बढ़ाने से आंत्रे काद़तों को सामाने बनाने में मदद मिल सकती है विस्तरित रेचक के रूप में घुलंशील रेशा सहयक होता है लक् अनिको के माध्यम से हम तनाव को कम कर सकते हैं जिससे लक्षणों में राहत मिलती है तो शिक्षार्थियों आपने देखा कि इस व्याख्यान में हमने मूलता कहीं सारे जट्षांतरी रोगों के बारे में बात करी और उनके पोशन प्रबंधन के बारे में बात करी किस प्र व्याक्यान के बाद के अगले व्याक्यान में हम रिदे रोगों में अहर नियोजन के बारे में बात करेंगे धन्यवाद